आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और interesting recipe Oreo choco balls. Oreo choco balls बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप आसानी से इसे कभी भी बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल recipe है। I hope ये आपको पसंद आएगी। और चॉकलेट तो हर किसी की फेवरेट होती है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बड़ा हो। और इस वैलेंटाइन डे पर अपने वैलेंटाइन के लिए आप भी ये बना सकती हैं एकदम आसानी से। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग सी recipe को। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, Soni Food Style में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चोको बॉल्स बनाने के लिए यहाँ मैंने दो पैकेट oreo बिस्किट लिए हैं और ये एक पैकेट 120 ग्राम का है। अब हम बिस्किट से क्रीम को अलग कर लेंगे। तो एक बाउल लेंगे और उसमें हम क्रीम को निकाल लेंगे। क्रीम को आप चाकू की सहायता से या चाहें तो चम्मच के पिछले हिस्से की सहायता से निकाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसानी से निकल जाएगी। सारे ही बिस्किट से हम क्रीम को अलग कर लेंगे। देखिए, क्रीम को मैंने निकाल लिया है। अब हम बिस्किट के बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे ताकि फाइन पाउडर बन पाए। अब एक ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें हम बिस्किट को डाल लेंगे और इसका हम फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फाइन पाउडर बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। अब हम दूध लेंगे। मैंने यहाँ आधा कप दूध लिया है, तो थोड़ा-थोड़ा करके हम दूध डालेंगे, लगभग एक चम्मच दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और जैसे आटा लगाते हैं एकदम ऐसा मिक्सचर बनाकर हम तैयार कर लेंगे। इसमें लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच दूध लग जाएगा। देखिए, मिक्सचर मैंने तैयार कर लिया है, एकदम स्मूथ सिल्की मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है। आप चाहें तो दूध की जगह क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब क्रीम को हम थोड़ा सा फेंट लेंगे और उसमें बारीक कटे हुए हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। साथ ही साथ दो बड़े चम्मच नारियल का बुरादा डाल देंगे और दो चम्मच ही हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। सारी ही चीज़ें आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। अब इन्हें मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से। अगर आपको ऑनलाइन परचेज़ करनी है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जाके ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है। और इस मिक्सचर से हम अब छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे, बिल्कुल ऐसी और बॉल्स बना लेते हैं हम।
सारी बॉल्स बनाकर मैंने तैयार कर ली हैं। अब हमने जो बिस्किट से मिक्सचर बनाकर तैयार किया था वो लेंगे और इसमें से भी हम बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। याद रहे जो हमने क्रीम से बॉल्स बनाई हैं उससे थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए। तो बना लेते हैं। देखिए कितनी स्मूथ है ये। सारी बॉल्स मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। एक बॉल लेंगे और इसको हम हथेली पर हल्का सा फैला लेंगे और जो क्रीम वाली बॉल है वो हम इसके अंदर फिल कर लेंगे। तो फिल कर लेते हैं। इसको अच्छे से हम बंद करेंगे सभी साइड से, बिल्कुल ऐसे। और इसको हम दोबारा से अच्छे से गोल कर देंगे। एकदम स्मूथ चिकनी बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे, एकदम लड्डू की तरह। देखिए एकदम स्मूथ और सिल्की बॉल बनकर तैयार होंगी। सारी ही बॉल्स मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम इन्हें चॉकलेट में डिप करेंगे। तो चॉकलेट को मैंने अच्छे से मेल्ट कर लिया है। डबल बॉइलिंग मेथड से इसे मेल्ट किया है। चॉकलेट को मेल्ट कैसे करते हैं, अगर उसकी वीडियो आपको देखनी है तो चोको चिप्स की जो मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की है उसमें जाके आप चेक कर सकते हैं कि चॉकलेट को कैसे मेल्ट करते हैं। अब एक बॉल्स लेंगे और उसको हम चॉकलेट में अच्छे से डिप कर लेंगे और इसे फोक की सहायता से हम निकाल लेंगे। फोक की सहायता से इसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे जो भी एक्स्ट्रा इसमें चॉकलेट है वो निकल जाएगी। और इसे हम फॉइल पेपर पर निकाल लेते हैं और बॉल्स ऐसे ही लपेट लेंगे चॉकलेट में अच्छे से। अगर आप यहाँ चम्मच लेंगे तो चम्मच से के साथ बहुत सारी चॉकलेट इसके साथ चली जाएगी और इसमें अच्छे से फिनिशिंग नहीं आएगी। तो फोक की सहायता से हम इसे निकाल लेंगे, जिससे जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट होगी वो फोक में से ऐसे निकल जाएगी। निकाल लेते हैं फॉइल पेपर पर। ऐसे ही सारी चॉकलेट बॉल हम बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे आप ऐसे ही बाहर में सेट कर सकते हैं या चाहें तो आप फ्रिज में रखकर इसे थोड़ी देर के लिए सेट कर सकते हैं। चॉकलेट बॉल्स अच्छे से सेट हो गई हैं। अब जो भी एक्स्ट्रा इसमें चॉकलेट है वो हम निकाल देते हैं चाकू की सहायता से, जिससे बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग आएगी और ये ज़्यादा सुंदर लगेंगी। सारे ही एक्स्ट्रा चॉकलेट हम इसे निकाल लेंगे।
जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट थी वो मैंने निकाल दी है। अब मैंने थोड़ी सी वाइट चॉकलेट ली है, इसको मेल्ट किया है। कोई भी आप मिल्की बार ले सकते हैं या आप कोई भी वाइट चॉकलेट कंपाउंड है तो वो ले सकते हैं, उसे मेल्ट कर सकते हैं। इस पर हम अच्छे से ड्रिजल कर देंगे जिससे बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर लगेंगी। देखिए अब इसको असेंबल कर लेते हैं और इस पे मैंने छोटी-छोटी स्वीट बॉल्स लगाई हैं जिससे बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर लग रही हैं और टेस्टी भी। अब इसे कट करके दिखा रही हूँ मैं। वाह, देखिए बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर लग रही हैं और इसकी फीलिंग एकदम ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप भी ऐसे ही चॉकलेट बॉल्स बना सकती हैं। इस वैलेंटाइन डे पर आप भी अपने वैलेंटाइन के लिए ये सब बना सकती हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। I hope ये recipe आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ ढेर सारे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में, सोशल साइट पे आप इसे शेयर कर सकते हैं। और इस वैलेंटाइन डे पर आप अपने वैलेंटाइन के लिए क्या बना रही हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye friends, happy Valentine day.